मज़ेदार चटपटे बेसन की सब्ज़ी बनाने के लिए बेसन में अदरक लहसुन का पेस्ट डाल करके, थोड़ा नमक, हल्दी पाउडर और मसाला डाल करके पानी ऐड करके मिक्स कर लेंगे। ये पेस्ट हमारा बहुत ज़्यादा गाढ़ा या पतला नहीं होना चाहिए। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं। इसके बाद से तवे में ऑयल लगा करके चीले बना लेंगे। आठ दस चीले बना करके इनको फोल्ड करके अलग रख लेंगे। अब तैयार करते हैं ग्रेवी। ग्रेवी के लिए हमें कढ़ाई में ऑयल गरम करके तेज़ पत्ता, मिर्च, लहसुन, प्याज को डाल करके थोड़ी देर भूनेंगे। इसमें तो आप ज़्यादा तीखा करना है तो लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं। और इसको भूनने के बाद से हम एक मसाला तैयार करेंगे। वो मसाले में हमारा होना चाहिए अदरक, लहसुन, राई, प्याज। अब इसको डाल करके भूनेंगे। इसको थोड़ी देर ढक करके पकाने के बाद से इसको चेक कर लेंगे कि ये पका है या नहीं पका है। अब जब ये पक जाएगा तो इसमें नमक, जीरा पाउडर, हल्दी वगैरह डाल करके, धनिया पाउडर डाल करके थोड़ी देर तक और कुक करेंगे। कुक करने के बाद से अब इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला। गरम मसाला मिक्स करने के बाद से इसको थोड़ी देर तक और भूनेंगे और इसको भूनने के बाद से थोड़ी देर तक भूनने के बाद से आप देखेंगे कि इसका कलर चेंज होने लगा है। अब कलर चेंज होने लगेगा तो इसको थोड़ी देर ढक करके और कुक करेंगे और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल करके पानी ऐड करके ढक करके पकाएंगे। थोड़ी देर और पकाने के बाद से इसमें पानी को आप और ऐड करिए। जितने आपको पेस्ट आपको चाहिए, ग्रेवी जितनी गाढ़ी चाहिए उतने हिसाब से आपको पानी ऐड कर लेना है और इसको ढक करके कुक करना है। कुक करने के बाद से जब हमारी ग्रेवी एकदम पक जाएगी, इसमें अपने जो बेसन के चीले बनाए थे उसके पीसेस करके ऐसे टुकड़े डाल देंगे।
तो रेडी है आपकी मसालेदार सब्जी। ऐसी आसान रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें। Thank you.